कहां? कहां जा रहा है अबिन हुएस? खुजान चाहा तो मैं मिम्बर पर जाके आज खुद्बा पढ़ूंगा किस मुनाजबत से? मैं अमीर इबन जाद की हकुमत का नाइब हूँ अमीर इबन जाद खुद्रे की कौन सी जहन्नम में चले गए हैं कि आपको अपनी हकुमत का नाइब बना दिया है उन्होंने? इस्तखफार करो अमीर ना तो मैं अमरे साद हूँ और ना ही ये लोग जो खड़े हैं औरत हैं आमिर इबन मसूद हंगामा मत करो बैठ जाओ ये दो अफराद जो तुम देख रहे हो आसिदे खलीफा इबन जियाद है उनकी जानिव से कौफे के मौमनें के लिए पैगाम लाए है खुदा की पना? क्या आप लोगों ने सुना? इबन जियाद अपने आपको खलीफा कहलवा चुका है और यकिनान उसका पैगाम भी यही होगा के कुफे वाले उसकी बैठ कर लें कुछ तो शर्म करो कुफे वालो खुदा के घर का मिमबर क्या इसकदर लावारिस हो गया है के हर नाहल और कम हैस्य श्छस उस पर बैठ जाए तुम्हारा मिमबर और महराब से क्या वास्ता एए बच्तमीज अरब अपने मूँ से ज्यादा बड़ी बात कर रहे हो क्या तुम्हारा सर जिस्म पर भारी हो गया है खलीफा मरा है मगर उमवी हुकूमत नहीं मरी है उमवीयों के पास धंके लोगों की कमी नहीं है तुम क्या समझते हो क्या तुम्हारे जैसे लोग जो आल जुबैर के किराय के पले हुए हैं वो लोग आल उमया के खिलाफ सर उठा सकते हैं जाओ अपने जगा पर बैट चाओ आमिर फितना बर्पा मत करो आए कूफा के लोगों आए कूफा के रहने वालों ये जान लो के बस्रा वालों ने इबनِ जयात की बैट कर ली है बस्रा वालों ने बहत्रीन काम किया है भलीफ अगन नाइव को ध्यानतदार और दीन के छिएनकों से वाकिफ होना चाहिए मैं एक शक्की इंसान हूँ बिन हुरैस तीन और चार रकत में शक हो जाए तो क्या करना चाहिए शक्की इंसान तो इंसान नहीं होता तुम्हारी नमाज पर अफसोस है आमिर जबके तुम नमाज में हर चीज और हर किसी के बारे में सोस सकते हो सिवाए खुदा के खलीफा के अमीर को मैशत और अमन अमान की फिक्र करनी चाहिए समझे ये शक्यात नमाज मुब्तलात वुजू ये अहकाम नजासत और महरमात और मुटाहरात के मसाइल उन उलमा से पूछने चाहिए जिन्होंने दीनी दूरूस पढ़े हूँ ये उलमा अमीर की दस्तरस में होते हैं और लोगों की दीनी मुश्कलाब भी हल हो जाएंगी मन्जूर बिल्फर्ज मैं एक बड़े घराने का वारिस हूँ खुदा जानता है कि ना मैं सुस्ती करता हूँ और ना बेगेरत हूँ दिन रात अपना खुन पसीना एक कर देता हूँ मगर अपने घराने का पैट नहीं बार सकता जबके मैं ऐसे मुसल्मानों को देखता हूँ जिनके घर के कुटे बिली भी मेरे घर के बच्चों से ज्यादा सेर होते हैं आप जो के लोगों की मईशत की फिक्र में हैं ये बताईए के मैं क्या करूँ जबके ना तुम मैं हराम कर सकता हूँ ना चोरी कर सकता हूँ जाओ मजाओ तुम जिन्दा ही क्यों हो जब अपने घराने का इज़त से पेट धड़ भी नहीं भर सकते किसने कहा था कि घराना इतना बढ़ा लो कि उनका पेट भी न भर सको इस मंतक के तहट आप मेंसे अक्सा लोगों को मर जाना चाहिए क्योंके आप तंगदस्थ हैं जहां तक हम जानते हैं खलीफा और उसके कारिंदों को सुननेति रसुल पर चलने वाला होना चाहिए ताके वो मतरूग का हक जालिम से चीन कर ले शाबाश आमीर शाबाश खनीफा और उसके कारिंदों को आदिल होना चाहिए ताके ना ही कोई मुसल्मान ज्यादा खानے से मरे और ना ही कोई मुसल्मान कम खाने की वजा से खुदा फ़ीजा की तुम तो आल जोभाईर के तरफदार हो छूटे कहीं के आल आलियु के जुमरे लोगों को क्यू सुना रहे हो सुन रहे हो लोगो इस से ज़्यदा मकारी और चला की क्या होगी ये बातें आली के दौर की थी जो खत्म हो गई आल जुबैर के मोटे खूसट खलिफा को इन बातों से क्या मैं इसकदर गैरत और मर्दानगी रखता हूं कि अपनी हकूमत और इक्तदार के हुसूल के लिए शरीयत और दीन की बातों का सहरा लेकर लोगों से कोई ऐसा वादा ना कर लूँ यो पूरा ही ना कर सको खुदा के घर के मिंबर को नजिस मत करो मलाओन नीचे उतरो जजीद को मर गया मगर उसके कुटे अब भी लोगों की जान नहीं छोड़ रहे कुफियों को अमवी खलीफा नहीं चाहिए खलीफा जुबैरी चाहिए अब्दल्ला जुबैर खलीफा आमिर अब्न मसूत अमीर अब्दला जुबैर खलीफा जुबैर अब्न मसूत अमीर अब्न मसूत अमीर इस वुराफार के साथ को उसा बहुत जलस दनी पोगो जाएगा फुसे वाले अंत्रसीब लोग है आज विखे से अम्नों अमार उत्त हो जाएगा तों नमक खरामों का हक बनता है कि तों लोगों कर बलागा बढ़ी उठे तो आले मेर पर पर हैरत को रही है कि आमिन नाम पूप कर स्यान को रही है मेदी गुप प्रणाव प्रणा Nä τις कधछन मेदी गुप प्रणाव अराक अरब के हालात पुरा शूब है हमेशा की तरह कुफा में फिर्गावारियत और मुक्तरिब गुरहों का मैदान जंग बन गिया है अब मेरा ख्यार है के जल्द अस जल्द इन लावारिस भेलों की फिक्र कीजिए और आज ही कुफा के अमीर के तायून पर गोर कर लीजे जिस कदर ये मौसू पुराना होता जाएगा अतना ही कुफा पर तसल्द बाना मुश्किल होता जाएगा मसला कुफा हम सब का मसला है हमारे ख्यार से वो वाहिद आदमी वो वाहिद आदमी जो कुफे के मौमलात को बासानी समाल सकता है वो है अबू इसाग जो हिराक को भी अच्छी तरह से जानता है और कुफे की तक्रीबन पूरी अक्सरियत का महबूब है और कुछ उदार भी है जो हमारे सर पर है अहसनत मरहबा इस हुसने इंतखाब पर खुदा की कसम आपने बहतरीन इंतखाब किया है कूफियों की अक्सरियत अबू इसाग को बहुत चाहते हैं खास तोर पर तववाबीन जो कि बेशक इनके हम आवाज है बहुत बहुत मुबारकों मुख्तार बेशक आप कूफा के अमीर होने के लाइक है बहुत खूब अबू इसाग वादा वफा कर दिया हमने हरचन के आप मक्य में हमारे लिए अमन के परवाने थे मगर क्या करूँ क्या करूँ के इराक तुमारी दर्यात और तद्बीर का मौताज है जल्दी करो अबू इसाग कूफा तुमारे इंतिजार में है अबू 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 नहीं गुजारे शेके मुझे माफ रखे क्यों मुक्ताज मैं जंग यू हो सियासदान नहीं जैसा कि आपने फर्माया कि कूफा कोई समझदार और सियासदान अमेर की जरूरत है तागर समझदारी और होश्यारी से कूफियों पर काम्याब हो सके मैं खुछ जानता हूं कि मेरे पास ऐसा कोई होने नहीं तो मैं इनके सारी दिखा रहे हो मुक्तार इनके सारी से काम ले रहे हो कि तुम्हें याद नहीं कि तुम्हारी हमसे बैद करने की शर्टी राग क्यों कुम्मत दी वो शर्ट सिफ एक सवारिया निशान था आपको पहचानने के लिए मैं ये जानना चाहता था कि आपकी नजर में मुक्तार की क्या गद्रो क्यमत है बस इतना ही मेरी हकुमत का तक्त गोड़े की जीन है और मेरी राया तलवार मैं फाजी लिबास में बड़ा हुआ हूँ और मेरी जबान एक जंज उसे बाही की दो टोक और सख्ट जबान है हकुमत करने के लिए इतना नर्म, मीठी और रंग बरंगी जबान चाहिए ये वो सबग है जो मैंने खुद आप से सीखा है तो फिर बेहतर यही होगा कि मैं मक्का में आपके हुजूर में ही रहूँ बात खुब मगतार नहीं अब कान है जो कुवे की हुगमत के लिए मुनासिब होगा हाँ जाहिरां कुवे वालों ने इस ख़त में एक सख्स का इंतिखाब की बेहतर है कि खरीफा उनकी राहे को भी देगा किसका इंतिखाब किया है आमिर इबन मसूद का हाँ आमिर इबन मसूद एक दिनदार और खेरखा इंसान है मगर सिर दिनदार और खेरखा है क्या वो कूफे जैसे शहर से निमर सकता है हाँ मुझे बहुत लगता है कुछ हरसे उसे मौलत दे दीजिए कि वाली एकूफा बन जाए अगर वो लायक और समझदार निकला तो बहुत कूप नहुआ तो एक जिम्मेदार इंसान को कूफे की हुकुमत के लिए चुन लीजिएगा जनाब खलीफा कूफियों की राये पर एक्तिमाद करना कूफा के लोगों को आले जुबैर का चाने वाला बना देगा अच्छी राये अगरचे हमें हमें लगता है कि मुक्तार कूफे की हुकुमत के लिए सबसी उगला है हेफे के उसने मना कर दिया हेफे मुक्तार के फैसले की पीछे कोई फितना चुपा हुआ है कैसा फितना ये तो अब तक मुझे भी नहीं पता मगर मुझे यकीन है कि वो उच्छ खलत दी राते रखता है क्या वाकई आप उसे कूफा की हुकुमत देना चाहते थे मैंने तो दे दी थी मलूम ने कुबूल नहीं की ताजुब है तो फिर हम क्यों बागल बन रहें क्या मतलब है कि हमें पता नहीं चलना चाही कि मुझे पता है तो बता हो क्यूं quantो नहीं की पहले मुझे बताईए कि की औरावदा था फिर मैं बताऊंगा कि उसने क्यूं कूँ और नहीं की मेरा तो कोई ऐसा अरादा नहीं था इस तरह तो मुझे भी कोई इल्म गैब नहीं है जनाब अमीर कि मुख्तार ने हकूमत कूफा को क्यों कुबूल नहीं किया और वाग़ी कैसे जान सकता हूँ मैं हम तो पिर किस काम के हो तुम अगर मुझसे इतनी बाते चुपाएंगे तो मैं भी किसी काम का नहीं तुम ऐसा क्यों सोचते हो कि मैं तुम से कुछ चुपा रहा हूँ क्योंकि रोजे रोजेन की तरह वाज़ है हकूमत कूफा के लिए मुख्तार को चुनना हर्गिस सोचा समग्ला और मागूल फैसला न था न है आप तो जानते हैं कि अगर मुख्तार कुफा पहुंच गया तो नाउजो बिल्ला खुदा भी उसे नहीं लोग सकेगा तो फिर आप उसे किस तरह कुफा भीश सकते हैं सिवाए इसके कि आप उसे थोका देने के लिए भीजिना चाहते थे या फिर मक्का और कुफा किरा में उसका किसा तवाँ करना चाहते हैं जब बच्छ़ा हस से ज़्यादा बड़ा हो जाए तो इसकी माँ को शदीद परिशानी हो जाती है अभी बहुत वक्त लगेगा तुमें एक समझधार सियास्तदान बनने में यहां तो सिर्फ मैं और आप हैं और इसके इलावा खुदा भी वाक्यान तुम किसी काम के नहीं हो बिन सहाल एक राज जब जबान पर जारी हो गया तो वो राज नहीं रहता हर फ्याम हो जाता है पहल जाता है पहल जाता है आज के बाद जो आ जाए जबाँ पर कोई राज बंद रखना लबे बतसाज रखो राज को राज दियान रखना के नहो जाए सुखनसाज औरना होगा काफस उमर का तेरी दर्बाज मुर्ग जा तेरी निकल करे उससे परवाज ये जो आपने फरमाया क्या ये फिर था? ये चाए साथ दी है ताके मर के भी न भूल सको अब बताओ के मुखतार मै कोफे की आमीरी क्यों कर गबूल नहीं की? मुखतार को मेरे अरादे का पता नहीं था लेहाज से बक्वास मत करना हाँ मुझे लगता है कि जब तक मुगतार के लगीब की शकल में सुलिमान इबन सुर्द खुजाई है मुगतार कुफा नहीं जाएगा वो तवाबिन का अंजाम देखना चाता है लहादा तामुल से काम ले रहा है जब तक सुलिमान इबन सुर्द और उसके साथ ही कूफा में आपको फिकर करने की कोई जूरत नहीं जो इरादे मुगतार के हैं उनकी राह में सुलिमान सबसे बड़ी रुकावट है जहे नसीब हबीद अबने मजाहिर के जहे नसीब मुस्लिम अबने उसजा के जहे नसीब उन लोगों के जिनों ने अपने आपको इश्क के काफले से मिला दिया और वाए हो हमारे हाल पर के जो नफसे मारा के हाथों जलील हो गए हमने वो काम किया है के अब क्यामत तक और अले अली कूफा से बेजार ही रहेंगे मेरी मदद कीजिए के हम अपनी खोई हुई इज़त दोबारा पाले अगर्चे मैं जानता हूँ के समंदर में बह जाने वाला पानी कभी वापस नहीं आता मेरी मदद कीजिए के हम इस श्रमिन्दगी के दाख से दामन को पाग कर ले होसला पैदा करो के फिर से जिन्दा हो जाए मैंने सुना है के बास कूफियों ने आले जुबैर के लिए बैद तलब की है मैं जो के तवाब हूँ खून हुसैन का इंतकाम लेना चाहता हूँ जहां तक आले जुबैर मेरी रुकावट नहीं बनेंगे मुझे भी उन से कोई सरुकाल नहीं आज मेरा जिहाद है किसास किसास है कातलान हुसैन और आर्जू है राह हुसैन में मर जाना तुम बिल्कुल ठीक ड़र रहे हो क्यान यहाँ तो एक इस्टेमाई खुदकुशी की बूँ आ रही है यहाँ अपने आप को जलाने वाली है दुश्मन को जलाने वाली नहीं वाकिन मुक्तार की सख सरूरत है कभी कबार अबु इसहाग और उसके इनकामों पे शदीद खुसा आता है मुझे इस कदर के मेरे दिल करता है अपना सर दिवार से टक्रा दूँ नजाने किस उमीद पे मक्के में रुका हुआ है यह हमारे खौबों के पूरा होने के लिए बेतरीन वक्त था सबसенд काम लोकियान जिस मुхतार को मैं जानता हूँ वो किसी बेकाल को बंजर जमीन तर कभी खदर नहीं रखता बेतर है तवाबेन के अंजान तक मुझार मकारे में रहे क्यों बिन कामल क्यूंकि यूँके वो सलेमान के साने नहीं आना चात तुमने सुना नहीं सुलिमान को हकूमे से कोई सरुकार नहीं है मुख्तार इस रविश के सक्ख खिलाफ है यजीद मलूँ जो वाके कर्बला का असल मसब्बित था वासल जहन्म हो गया बाद यजीद सितमगर इबन जियाद खवीज और उसके कारिंदे है इस गदर शक्ति उल्कल्ब कौम से जंग करूँ के बफजल खुदा शहादत से हम किनार हो जाओं जो भी मेरे हम अकीदा और हम दर्द है इस बेकार दुनिया से अपना दिल उखा ले और काफला गर्वला का मसाफिर हो जाए जालस अगर संडू हो से हुआ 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 है क्या सोच रहे हो शेमर मैं है रान हुआ हुआ है खुदा के कान नाम और जमानी की गर्दिश से हरस अदा होकर रह गया हुआ है आमिर की हवा की मानने द्चेयों ही हकुमत कितनी अजीब है न। एक शफस तुमारी तरह सारी उम्र तलाबे हुकुमत में जलता रहता है और एक शफस आमिर की तरह रात को सोता है, सुबा उटा के देखता है, तो पता चलता है कि आमीर बन गया आमिर की अमीरी ज्यादा चलने वाली नहीं है वो हवा के जोकें की तरह है तो पिर उसकी बैद क्यों करना चाहते हो तुम क्यों बैद कर रहे हो मैं आले उमय्या की ठोकर खाया हूँ उमर इन लोगों से मायूस हो बेजार हो मुझे तो मुश्किल ही लगता है कि बनी उमय्या के पास कोई ऐसा लायक इंसान बचा हो जो मावियक हुकुमत को जिन्दा कर सके मैं अपनी चांग के खौफ से बैद कर रहा हम तवाबें के घुस्से से बचने के लिए मुझे मजपूरा नाले जुबहर की पना लेनी होगी गुफ से बाद क्यों नहीं जाते उमर चला जाओं? कहा चला जाओं? वहीं जहां इबने जियाद गया है शाम तुम भूल गए किस तरह जूटी जन्नते दिखा कर हमें इस्तिमाल किया? यानि फिर से बेहोग कुफी करूँ ता कि यहारामजादा इबने जियाद मेरे सर पे सबाल हो जाए हरकिस नहीं अगर मुझार मक्या में ना होता तो मैं खाने काबब में पना ले लेता मैं हाकिम नहीं हूँ लोगों की खित्मत का हमानददार हूँ आप लोगों ने बड़ी समझदारी का काम किया कि लोगों के साथ हमावास हो गए और बैत का इरादा कर लिया लोग फिरकावारियत से ठक गए हैं मेरे खयाल से तववाबेन भी गलिती पर हैं ये लोग कड़े मुर्दे उकाड रहे हैं मुर्दा भी अज़ाब में और सिंदा भी अज़ाब में बहरहाल मैं कुफे वालों के काबिल एत्माद और खिद्मत गुजार होने के नाते यही नसियत करता हूँ कि तमम मुसल्मान भाई चारगी अख्यार करें यही बात खलीफा के हुकम में हमें मिलती है खलीफा चाहते हैं के मुसल्मान आपस में रहम डिली और नर्मी का गोशा रखें पुराने जख्मों पर लड़ना बंद करें और तमाम बुख्स और कीनों को बुला डालें क्या तवाबिम खलीफा की बैत नहीं करना चाहते क्या कहूं मुजू को पैचीदा बना रखा है उन्होंने जुमानी बाते करते हैं वो चाहते हैं कि खुदा भी मिल जाए और वसल जाना भी ना आले जुबेर का साथ देते हैं और ना ही मुखालफत करते हैं ये तो नहीं हो सकता अमीर या इस तरफ हो जाए या उस तरफ हो जाए जनाब खलीफा का क्या इरादा है आप लोगों की खिद्बत में अर्ज करूं कि खलीफा की बात एक दिलसोज बाप किसी है उमीद है कि ये फर्जंदे खताकार गलत रास्ते से लोट आए और सीधे रास्ते पर चलने लगे और बाप के गम औ घुसे का बाइस ना बने अगर ये ना फर्मान बेटा सीधे रास्ते पर ना आए तो क्या बाप के सबर की भी एकाद होती है फिर नभी खुदा हज़रत नुम और उनके बेटे के हिकायत हो जाएगी जब सबर का पैमाना लप्रेस हो जाएगा तो बाप मिजात पा जाएगा और बेटा हलाक हो जाएगा मुझे अमीर की बातों से ये समझ में आ रहा है कि जो भी आले जुबैर की बैहत करेगा गोया वो उनकी कश्टी में सवान हो गया है वो तूफानों और तवाबिन की चोड़ से अमान में रहेगा ठीक कहाना मैंने अमीर कोई मजाग की बात नहीं है शिम्र मगर मुझे तुम लोगों से और ज्यादा तबको थी अगर तवाबिन के खौफ से आप लोग आले जुबैर की बैट कर रहे हैं तो बेतर है बैट ना करें और देर होने से पहले अपनी जान बचाएं और फरार हो जाएं शाम की तरफ वो बैट जो किसी तरह के डर, खौफ या बेदिली के साथ हो वो किसी गद्रों क्यमत के नहीं होती लेकिन अगर आप लोग आले जुबैर पर इमान ले आए हैं तो फिर बैट कीजिए ताके आपको बना मिल जाएं मैं अपनी बैट की अपने खून से जमारत देता हूं खुदा करे के ये बगवास नहों इस बैट के जरीए आले अमया से इजारे बैजारी करता हूं और आले जुबैर से दोस्ती का मुश्ताख हूं ए तबाब भाईयों वाके कर्मला के बास सरगना मुस्बबीन ने इबन जुबैर के वालिय कूफा से बैट कर ली है वालिय कूफा ने अपनी तरफ से ये काम नहीं किया होगा यकीन वो अपने खरीपा की तरफ से इस गलत बैट पर मामूर किया गया था शिमर लईयन और उमर साद खबीस की बैट कुबूल करने का मतलब है के आल जुबैर ने अपने पिछले दावे सब वापस ले लिए यानि तवाबीन से खुलन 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 दुश्मनी करना जो हुसें के खुलन का इंतिकाम लेने वाले हैं अगर यही तमाशे रहे के हर चंद अरसे में कोई ताकत का भूका मुनहरिफ और लार्ची शक्त करा होकर दीन के नाम पर पत्तरीन और सबसे गी हुई हरकतों का मुर्तकिम हो जाए और जहां तक हो सकता है मुसल्मानों के माल और नामूस को लूटता रहे और एक मुसल्मान हुकुमरान इन सब बातों को नजर अंदास करके उसे पढ़ा दे दे तो ऐसे चो कोई मसला हर होने वाला नहीं है इबन ज्याद जो मशूर है बनाम एबन मरजाना अश्किया में शकी तरीन शख्स और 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 बहत्तर शोहदा करबला का गूनी दुश्मन और कादिल जो जूट और रियाकारी का उदाशी नाफरमानी और हरामकारियों का एहल है उसका और उसके साथ्यों का नजिस्वजूद धार पे लड़काया जाएगा ये कौन सी मस्करा में इस महफिल है ये कौन सी फजूल बाते पड़का सुना रहे हो मैं ठक गया हूँ चल दी से इस तमाशे को खत्म करो मुफ़तार मैं कहता हूँ ये तमाशे बंद करो कैफे इंतकाम तो तब है जब तुम अपनी तलबार को खून से घुसल दोगे अपनी पक्वास को हमर जान का जहर मत पनाओ तुम खुद अच्छी तरह जानते हो कि मैं खून और खून रेजी का आशिक हूँ चाहे मरू या मर चाहूँ मुखतार जान मुझे वो रोटी खिला के मानना जो बुल के रे की गंदुम से बकी हो या चाहे उसके कुछ भूसी टुक्ड़े ही मुझे दे दो के मुझा दो एए मुखतार मुझे गोर से देखो मैं वो शकी हूँ जिसने उस मेग सिर्फ सालार पकून अपने इन हादों से बहाया जिसका कोई यावर न था और या खोल दो वे पाने की देख में फेक दो अलवदाए खाने कावा अलवदाए आसू के तुल लगा अलवदाए अली की जाए पहदाईश शायद ये हमारा आखरी दिदार हो खाने कावा का तवाफ कबूल हो मुख्तार आपका तवाफ ये कबूल हो भाई अरकन पूरे नहीं करोगे कूफा से हानी अबने जुबाए वडाई साहर क्या हाल है अबने जुबाए आपकी दुआउं से अबू इसाथ आप क्यासे है साहर चल रही है हजार शुक्र है उसका जितनी देर तुम तवाफ में थी में तुम्हें देख रहा था तुम हरा तवाफ तो तवाफ विदा था कहां कहला दाए इंशाला इंसान की मौत हर वक्त इंसान के ताकुब में रहती है हानी शायद अभी सहने कावा से बाहर कदम रखे हैं और तो पर बैतर है के इंसान हर वक्त जाने के लिए तयार रहे कब तक मक्का में बैठे है रहने का इरादा है मुक्तार बिल्कुल कुफ़े को भूली गए हो तुम अपने घरवालों से मिलना नहीं चाहते खाना कावा के जवार में रहने के तौफ़े कहर किसी को मुयसर नहीं होती कुफ़े की क्या खबर है अदमे जुबा कुफ़े तो मत कहो जैसे कोई तौफ़ानी धरिया है सिर्फ मुक्तार की कमी ही यजीद की मौत के बाद अप कुफ़े को गहरत आहीं गई और उमवी कारिंदों को जलील और रुस्वा कर्ब के कुफ़े से बाहर निकाल दिया लोगों की आले जुबेर से बैच सिर्फ मसलिहत की तहते है उन लोगों ने मजबुरन आले जुबेर से रजममंदी का इसार किया है जाहर है अंधों में काना राजा होता है अगर तुम कुफ़े में होती तो कमस्खम लोग आमेर इबने मसूत की तरफ ना जाते अभी भी देर नहीं हुई है मुगतार कुफियों को आले जुबेर पर शक है जनाब सुलिमान असुर्थ तो तेर नहानी तो पर उनकी बैद क्यों नहीं की तुम लोगों ने सच तो ये है कि बहुत से लोग सुलिमान के गिर्द है मगर सुलिमान वज़ाते खुद हुकूमत नहीं करना चाहता है हमने जितने भी जिद की उसने पुबूल नहीं किया राद दिन गिल्या करता रहता है सुलिमान और उसके साथी तबाबैन के नाम से मशुरूबे है उनका अकिदा यह है कि उनकी तबावस्वा कुबूल होगी जब ये शहीद होंगी कूफियों की राय मुक्तार के बारे में क्या है हाली किस हावाले से हर हावाले से जनना चाहता हूँ कि मेरे बारे में क्या कहते है अच्छे च्छे बाते करते हैं हमने तुझे कुछ सुना है वो जंगे मक्का में मुक्तार की शुचात और उसकी हरम काबा के दिफा में जाने सारी का ही सुना है लोगों की आले जुबेर के तरफ जानी की एक बहाना तराश दलिल तुम खुद हो मैं? और क्या? कुफियों का तुम्हारी तश्खिस पर इमान है लोग कहते हैं अगर आले जुबेर अच्छी लोग न होतें तो मुक्तार उनके पास ना रुके रहता वाके हैं? तुम अपने आपको इतना कम केमत क्यों समझते हो अबुष साथ? तुम्हारा बैतुल्ला का दिफा करना इन लोगों के घुरूर का बाइस बन गया है तुम पर नास करने लगे हैं गे लोग तवाबेन का क्या? क्या उनकी भी यही राय है? तवाबेन को ना मुक्तार से सरुकार है और ना आले जुबेर से उनका सारा गम शहादद पाना है मैंने ऐसा कुछ नहीं सुना? मुक्तार हाँ तुम्हारी ख्याल से कि यह आले सुबाइन कैसे लोग हैं? किस हवादर से? दीन, शरीयत, तरीकत और सलाइयत के हवाले से? क्या वाकई में दिन का दर्द है भी? या सिर्फ रियास्त के भूके हैं? फक्त खुदा ही अंदर के राज से वाकिव है हमें क्या पता? मेरे और हज़दे खलीफा के लिए खाने, पीने और सूने से ज़्यादा मुकदम ये है कि शरीयत का पास रखें जनाब खलीफा चाहते हैं कि उनके भाई की बेवा हुकम शरीयत के मताबक शादी कर ले गैरों और अजनबियों से नहीं वो चाहते हैं कि मैं जब तक जिन्दा हूँ, जुबैर की बहु बन कर रहूं हुकम सर आँखों पर मगर मुन्जल की मौत के बाद मैंने वो मन्नत मानी है जिससे मिराने काह मशरूत हो चुका है कैसी शर्ट है बानू? शर्ट इकिसास खिसास? किस से? गातिल मुन्जल से मुन्जल का कातिल एक बतनसीब और बेतुका सा शामी आदमी था जिसे मुन्जल ने खुद वासल जहानूं कर दिया मुन्जल का कातिल वो अलमदार है जिसने मुन्जल को मैदान में जाने की जासत दी मुखतार? जी हाँ, मुखतार जब तक मुख्तार जिन्दा है जुबैर की तमाम बेटों के सर खत्रे की सत्मे है मुख्तार का मारा जाना हमारी हुकूमत के लिए बुरा गदम है खाशिया तो उसे इस तरह भी मारा जा सकता है कि उसका खून हुकूमत बनी जुबैर के सर ना आए तुम बजिद हो के मुखदार मारा जाए मैंने मन्नत मानी है जाफर एहत किया है खुद से मन्नत का अदा करना वाजिब है मेरा फैसला खुन मुखदार है परवर्दिकारा तुझी से दिलित बिनान का बाइस से